पिया तोरा कैसा अभिमान।
घर से दूर होकर भी दिल को हमेशा यह एहसास रहता है। भूषण ज्वेलर्स, अनमोल रिश्तों के लिए।
विकास खंड भटियात की गोला पंचायत में टीचर होस्टल कई वर्षों से खंडर बना हुआ है। प्रशासन व सरकार की अनदेखी के कारण इस पंचायत में और भी कई ऐसे ही सरकारी भवन चर्चा का विषय बने हुए हैं। आज तक इन सरकारी भवनों की ओर ना तो प्रशासन और ना ही सरकार का ध्यान गया है। वैसे तो हर दो तीन साल के बाद इन भवनों की मुरम्मत के लिए सरकारी खजाने से पैसा आता रहता है, मगर पैसा जाता कहाँ है, किसी को कुछ खबर तक नहीं होती। इन्हीं भवनों में से एक यहाँ टीचर होस्टल भी है, जो कई वर्षों से अपनी बदहाली के लिए आंसू बहा रहा है और इलाके में चर्चा का विषय बना हुआ है। कुछ लोगों ने इस टीचर होस्टल को सफेद हाथी का भी नाम दिया है। बीते एक साल पहले भी इस जर्जर भवन के लिए सरकार ने लाखों रुपए सरकारी खजाने से दिए थे, मगर सब गोलमाल हो गए। आरटीआई के माध्यम से यह भी ज्ञात हुआ है कि कुछ दलालों द्वारा सरकारी धन का दुरुपयोग किया गया है। इस टीचर होस्टल का मुद्दा कई बार सोशल मीडिया पर भी अपनी धाक जमाए हुए रहता है। इस टीचर होस्टल पर सरकार लाखों रुपए खर्च कर चुकी है, इसके बावजूद भी यहां आज तक रहने लायक नहीं बन पाया। स्थानीय लोगों ने सरकार व प्रशासन से गुजारिश की है कि इस टीचर होस्टल की जल्द से जल्द सुध ली जाए और जो इस भ्रष्टाचार में शामिल है उनका पर्दाफाश किया जाए।
हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम रमेश शर्मा है और मैं jeevan utsah news का मुख्य संपादक हूं। पिछले दो वर्षों में हिमाचल के अलग अलग जिलों में काम करते हुए हम इस चैनल को आगे बढ़ा रहे हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज सब्सक्राइब कीजिए। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं आप निराश नहीं होंगे। भले आप एक महीना इस चैनल को फॉलो करके देखिए, आपको मिलेंगे यहां जागरूकता से जुड़ी हुई वीडियो और आपके परिवार, आपके समाज से जुड़ी हुई वीडियो। आप सर्च कीजिए jeevan utsah news फेसबुक पे और यूट्यूब पे।